सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की WORKSHEET नंबर 21 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास एट्थ की वर्कशीट है, विषय हिंदी है, उनतीस सितंबर 2021 की वर्कशीट है। प्यारे बच्चों, आइए आज बस की यात्रा व्यंग्य पाठ का अंतिम भाग पढ़ते हैं। एक पुलिया के ऊपर पहुँचे ही थे कि टायर फिस करके बैठ गया, मतलब खराब हो गया एकदम, उसकी हवा निकल गई और वो नीचे हो गया। वह बहुत ज़ोर से हिलकर थम गई। अगर स्पीड में होती तो उछलकर नाले में गिर जाती। मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा। वह टायरों की हालत जानते हैं, फिर भी जान हथेली पर लेकर इस बस से सफ़र कर रहे हैं। उत्सर्ग की ऐसी भावना दुर्लभ है। सोचा इस आदमी के साहस और बलिदान भावना का सही उपयोग नहीं हो रहा है। इसी, इसे तो किसी क्रांतिकारी आंदोलन का नेता होना चाहिए। अगर बस नाले में गिर पड़ती तो हम सब मर जाते और देवता बाहें पसार उसका इंतज़ार करते। कहते वह महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिए, मर गया पर टायर नहीं बदला। दूसरा घिसा टायर लगाकर बस फिर चल पड़ी। अब हमने वक्त पर पन्ना पहुंचने की उम्मीद छोड़ दी थी। पन्ना कभी भी पहुंचने की उम्मीद छोड़ दी थी। पन्ना क्या, कभी भी कभी भी कहीं भी पहुंचने की उम्मीद छोड़ दी थी। लगता था ज़िंदगी इसी बस में गुजारनी है और इससे फिर सीधे लोक को प्रयाण कर जाना है, मतलब स्वर्ग में चले जाना है। इस पृथ्वी पर उसकी कोई मंजिल नहीं है। हमारी बेताबी तनाव खत्म हो गए। हम बड़े इत्मीनान से घर की तरह बैठ गए। चिंता जाती रही, हंसी मजाक चालू हो गया। तो बच्चों शब्दार्थ हैं उत्सर्ग। उत्सर्ग का मीनिंग होता है त्याग, ठीक है। प्रयाण का मीन्स किसी स्थान पर प्रस्थान कर जाना। बेताबी बेचैनी को बोलते हैं। इत्मीनान बोलते हैं तसल्ली को। अब यहाँ पर प्रश्न उत्तर हैं। गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला है, लेखक कंपनी के हिस्सेदार की किस उत्सर्ग की भावना को दुर्लभ कह रहे थे? क्वेश्चन नंबर दो है, लेखक ने कहीं भी कभी भी पहुंचने की उम्मीद क्यों छोड़ दी थी, सोचकर बताइए। तीसरा है, पूरे पाठ में आपको सबसे अच्छा अंश कौन सा लगा और क्यों? चौथा है, यदि आप लेखक के साथ उस बस में यात्रा कर रहे होते तो आपका अनुभव क्या होता, कल्पना करके अपने अनुभव को लिखिए। और नेक्स्ट गतिविधि है कि आपके साथ कभी ऐसा हुआ है जब आपने किसी डर की चिंता छोड़ दी हो या आप निश्चिंत हो गए हो, उस अनुभव को लिखिए। उस घटना को याद करने में अपने घर के सदस्यों की सहायता ले सकते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन आंसर करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर वन है, लेखक कंपनी के हिस्सेदार की किस, किस उत्सर्ग की भावना को, मतलब किस त्याग की भावना को दुर्लभ कह रहे थे? तो इसका आंसर हम लिखेंगे, लेखक व्यंग्य करते हैं कि कंपनी के हिस्सेदार में उत्सर्ग की भावना दुर्लभ थी, क्योंकि टायरों की हालत जानते हुए भी वह जान हथेली पर लेकर उसी बस में सफ़र कर रहे थे। ये हो गया आपका question number one, answer number one. अब क्वेश्चन नंबर टू है, लेखक ने कभी भी कहीं भी पहुँचने की उम्मीद क्यों छोड़ दी थी, सोचकर बताइए। तो इसका उत्तर हम लिखेंगे बच्चों, लेखक ने कभी भी कहीं भी पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी क्योंकि लेखक को ज़रा सा विश्वास नहीं था, ज़रा सा भी विश्वास नहीं था कि वह अपनी मंजिल पर पहुँच पाएंगे। उन्हें लगता था ज़िंदगी इसी बस में गुजारनी है और इससे उस लोक को, लोक आएगा यहाँ पर का, ठीक है, उस लोक को प्रयाण कर जाना है। ये हो गया आपका आंसर नंबर दो। अब क्वेश्चन नंबर है थ्री, पूरे पाठ में आपको सबसे अच्छा अंश कौन सा लगा और क्यों? तो इसका आंसर आप लिखेंगे, पूरे पाठ में सबसे अच्छा अंश मुझे लगा जब लेखक ने व्यंग्य किया कि लगता है हमें ज़िंदगी इसी बस में गुजारनी है और सीधे उस लोक को प्रयाण कर जाना है। यहाँ भी लोग लिखा हुआ है, लोक कर लेंगे, लोक, लोक ला, मैं यहाँ लिख के दिखा देती हूँ, ले पे ओ की मात्रा लो और का लोक, ये लिखना है बच्चों आपको यहाँ पर, ठीक है। बस बाकी ठीक है, मिसप्रिंट हो जाता है कभी कभी। अब क्वेश्चन नंबर फोर में है, यदि आप लेखक के साथ उस बस में यात्रा कर रहे होते तो आपका अनुभव क्या होता, कल्पना कर अपने अनुभव को लिखिए। तो इसका आंसर लिखेंगे हम आंसर नंबर फोर में, यदि मैं उस बस में यात्रा कर रही होती तो मैं भी लेखक की तरह बहुत परेशान होती क्योंकि बस की हालत बहुत ख़राब थी, बस का टायर ख़राब हो गया था और यदि बस कहीं गिर जाती या उस बस का एक्सीडेंट हो जाता तो सचमुच कुछ भी हो सकता था, मतलब हमारा भी कुछ भी हो सकता था, हम सच में भी मर सकते थे, ठीक है। तो ये हो गया आंसर नंबर फोर। अब क्वेश्चन नंबर है फाइव, गतिविधि, ये है गतिविधि, यहाँ से क्वेश्चन है इसका, ऐसे लिखना आप, क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है जब आपने किसी डर की चिंता छोड़ दी और आप निश्चिंत हो गए हों? उस अनुभव को लिखिए। आप उस घटना को याद करने में अपने घर के सदस्यों की सहायता ले सकते हैं। तो इसका आंसर हम लिखेंगे बच्चों, हाँ, एक बार मैं अपने परिवार के सदस्यों के साथ कहीं जा रही थी तो उस गाड़ी की हालत भी बहुत ख़राब थी, उसमें बैठकर डर लग रहा था। सभी व्यक्ति उस गाड़ी की हालत के बारे में बातें कर रहे थे तो हंसी भी आ रही थी। इसलिए डर के साथ साथ हमने यात्रा का आनंद भी उठाया और लोगों की बातों से मनोरंजन भी किया। हमने चिंता छोड़ दी और निश्चिंत हो गए, ठीक है। तो वर्कशीट हो गई कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.